नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का India News Haryana में। मैं हूं आपके साथ अपूर्वा और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम हरियाणा में आज। सबसे पहले बात करते हैं chandigarh की, जहां सीएम कार्यकर्ताओं से आज मुलाकात करने वाले हैं और अपने आवास पर सीएम कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे और इस बीच कई मुद्दों को लेकर कार्यकर्ताओं से चर्चा की जाएगी। तो badi khabar इस वक्त की आपको बता रहे हैं chandigarh से, जहां आज सीएम कार्यकर्ताओं से मुलाकात करने वाले हैं और यहां पर वो कार्यकर्ताओं के साथ कई अहम मुद्दों पर चर्चा करने वाले हैं। ये जो मुलाकात है वो आवास पर होगी। badi khabar इस वक्त की आपको बता रहे हैं, सीएम आज कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे, कई अहम मुद्दों पर कार्यकर्ताओं से चर्चा की जाएगी, विचार विमर्श किया जाएगा, कई अहम मुद्दों पर कार्यकर्ताओं से उनकी राय जानी जाएगी और ये मुलाकात सीएम आवास पर ही होगा। सीएम कार्यकर्ताओं के बीच आज जाएंगे, उनसे मुलाकात करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे और ये मुलाकात, ये बातचीत का सिलसिला सीएम आवास पर ही होगा। कई अहम मुद्दों पर आज सीएम कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे, उनसे बातचीत करेंगे। आज की बातचीत में, आज की मुलाकात में कई अहम मुद्दों पर विचार विमर्श किया जाएगा। कई अहम मुद्दों पर, कई बड़ी योजनाओं को लेकर यहां बातचीत की जाएगी, चर्चा किया जाएगा। तो badi khabar chandigarh से आपको बता रहे हैं, जहां सीएम आज कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे। तो इसी खबर पे तमाम जानकारी के साथ हमारे संवाददाता विपिन परमार, जो कि हमारे पॉलिटिकल एडिटर हैं, उनसे सीधे जानते हैं कि क्या कुछ आज की इस चर्चा में होने वाला है। विपिन, क्या खास होने वाला है आज की इस चर्चा में, क्योंकि सीएम आज कार्यकर्ताओं से मुलाकात करेंगे और उनसे कई अहम मुद्दों पर चर्चा भी करेंगे, क्या कुछ वो मुद्दे होने वाले हैं?
देखिए, एक टू वे कम्युनिकेशन किसी भी सरकार को या किसी भी प्रदेश के विकास के लिए बेहद ज्यादा जरूरी हो जाता है और ऐसी परिस्थितियों में कहीं ना कहीं कार्यकर्ताओं के साथ समन्वय बनाना लीडर्स का जो है वो सबसे बड़ी प्रायोरिटी रहती है।
जी।
इसी कड़ी में लगातार मुख्यमंत्री पहले भी फीडबैक लेते रहे हैं, जो प्रदेश की परियोजनाएं चल रही हैं, कार्यकर्ताओं का सहयोग जो है वो किसी भी पार्टी या किसी भी सरकार को बेहद ज्यादा जरूरी चाहिए होता है और इसी कड़ी में आज भी मुख्यमंत्री जो है वो तमाम कार्यकर्ताओं के साथ बात करेंगे। प्रदेश में जो विकासात्मक परियोजनाएं चल रही हैं उनके बारे में समीक्षा की जाएगी। इसी के साथ साथ तमाम वो मुद्दे हैं जिनको लेकर कार्यकर्ताओं की बात को सुना जाएगा, कार्यकर्ताओं का क्या फीडबैक है, क्योंकि जमीन पर जो है अगर बात करें धरातल की तो अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में ये कार्यकर्ता ही हैं जो पार्टी के लिए काम करते हैं और सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुंचाने का काम करते हैं। ऐसी परिस्थितियों में कार्यकर्ताओं का फीडबैक लिया जाएगा, समीक्षा की जाएगी उन तमाम चीजों की जो कि अलग अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में चल रही हैं। देखना ये होगा कि अपने फीडबैक में तमाम कार्यकर्ता क्या कहते हैं और मुख्यमंत्री की ओर से आज इन कार्यकर्ताओं को पार्टी को बढ़ाने या फिर सरकार की परियोजनाओं को जन जन तक पहुंचाने के लिए क्या कुछ जो है गुरुमंत्र जो है वो दिया जाता है। जी
जी बिल्कुल विपिन, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है समय समय पर अगर सीएम कार्यकर्ताओं से मुलाकात करते हैं, उनसे बातचीत करते हैं और ख़ास करके जब उनसे फीडबैक लेते हैं कि सरकार की जो विकास योजनाएं हैं वो किस तरह से धरातल पर कार्य किया जा रहा है और क्या कुछ जानकारी इस वक्त आप हमें दे सकते हैं।
देखिए, लाजमी सी बात है क्योंकि आपका फीडबैक बहुत जरूरी है, अपर लेवल तक जाना, मिसकम्युनिकेशन ना हो, परियोजनाएं क्योंकि सरकार योजनाएं बनाती है लेकिन लागू करवाना एडमिनिस्ट्रेशन का काम होता है। एडमिनिस्ट्रेशन के लेवल पर उन योजनाओं पर क्या काम हो रहा है, ये तमाम फीडबैक।